हेलो एवरीवन, स्वागत है आपका एक और नए सेशन के अंदर। तो बच्चों आज हम स्टार्ट करने वाले हैं अपना चैप्टर नंबर 4 Planning. आज से हमारे स्टार्ट होने वाले फंक्शंस ऑफ मैनेजमेंट, मतलब planning, organising, staffing, directing, controlling. Chapter number 4 से लेके चैप्टर नंबर 8 तक हमारे क्या चलने वाले, फंक्शंस ऑफ मैनेजमेंट चलने वाले बच्चों। तो बिना टाइम को वेस्ट करे इस प्यारे से इस सबसे बढ़िया चैप्टर से हम करेंगे शुरुआत अपने फंक्शंस ऑफ मैनेजमेंट। तो चलिए बच्चों स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हमारा रिचुअल क्या है, सबसे पहले हम ये देखने वाले हैं कि इस चैप्टर में हमको बेसिकली पढ़ना क्या क्या है। तो what are the contents of the chapter, concept पढ़ेंगे, Planning Process पढ़ेंगे, मतलब Planning करते कैसे हैं, features of planning, importance of planning, limitations of planning. हाँ, लिमिटेशंस ऑफ Planning भी पढ़ेंगे कि Planning करने की डिसएडवांटेज, खामियां भी होती हैं, बिल्कुल होती है। फिर हम पढ़ेंगे टाइप्स ऑफ प्लान, कि हम कौन कौन से तरीके के प्लान्स बनाते हैं, objective, strategies, policy, procedure, method, rule, program and budget. तो काफी सारे तरीके के हम प्लान्स बनाते हैं। तो एक एक करके चलिए बच्चों स्टार्ट करते हैं अपने पहले टॉपिक के संग, that is concept of planning. देखो बच्चों, हमारी जिंदगी में हमेशा कुछ ना कुछ टारगेट लगा ही रहता है कि हमको कुछ ना कुछ अचीव करना है। अभी हम नए नए 12th class में आए हैं, हमारा टारगेट है कि अच्छे कॉलेज में एडमिशन लेना। हमारे पास एक गोल है, हमारा एक गोल है कि हमको क्लास 12 के अंदर अच्छे मार्क्स लेकर आने हैं, ये हमारे पास एक गोल है। हमारे पास एक लाइफ का गोल है कि हमको लाइफ में बहुत ज्यादा पैसे कमाने हैं, बहुत ज्यादा सक्सेसफुल बनना है, हमारे पास एक गोल है। लेकिन उस गोल तक पहुंचना कैसे है ये हमको कुछ चीजों में पता है, कुछ चीजों में नहीं पता। जैसे क्लास 12th में हमको कैसे नंबर लेकर आने, अच्छे मार्क्स लेकर आने, उसका हमारा एक गोल है। उसके बाद हमारे पास प्लान भी है कि हम स्टार्टिंग से पढ़ेंगे, फिर हम रिवीजन करेंगे, फिर हम टेस्ट सीरीज देंगे, फिर हम मॉक टेस्ट देंगे, तब हमारे अच्छे नंबर आ जाएंगे। हम इस टीचर से पढ़ेंगे, इतने टाइम तक हमारा कोर्स कंप्लीट हो जाना चाहिए। हम टारगेट बनाते हैं, बनाते हैं और फिर उसके लिए प्लान भी करते हैं। उसके बाद आप कॉलेज की तैयारी के लिए अभी से प्लान बना के चल रहे हो कि कॉलेज के दौरान हम CUET की तैयारी करने वाले हैं, हम कितने परसेंटेज लेकर आने वाले हैं, हम इस कॉलेज में एडमिशन लेंगे, इस स्ट्रीम में एडमिशन लेंगे, ये कोर्स करेंगे, हमारा तो करियर सक्सेसफुल है, हमारा कोई प्लान रेडी है। तो चाहे आप हो, चाहे मैं हूं, चाहे हमारे पापा हो, चाहे हमारे चाचा हो, चाहे कोई प्राइवेट फर्म हो, चाहे कोई गवर्नमेंट फर्म हो, चाहे कोई बड़ी कंपनी हो, चाहे कोई छोटी कंपनी हो, चाहे कोई सर्विस ऑर्गेनाइजेशन हो, चाहे कोई मैन्युफैक्चरिंग ऑर्गेनाइजेशन हो, हर कोई अपने गोल को अचीव करने के लिए क्या बनाता है, प्लान बनाता है। ये आपको चीज समझ में आ रही है? अगर वो प्लान नहीं बनाएंगे तो वो अपने टारगेट्स को अचीव नहीं कर पाएंगे। This is how important planning is.
आपको एक Planning की इंपॉर्टेंस समझ में आ रही है, कितनी इंपॉर्टेंट है Planning. तो चलिए बच्चों स्टार्ट करते हैं अपने रीडिंग के संग और इसको धीरे धीरे एक्सप्लेन करके समझेंगे। तो क्या लिखा हुआ, all business firm would like to be successful, increase their sales, ठीक है, अर्न्स प्रॉफिट। हर कोई चाहता है, आप भी चाहते हो, मैं भी चाहता हूँ, ठीक है ना। हर एक मैनेजर की ड्रीम ये रहती है कि वो अपने गोल्स को अचीव करे, बट उन गोल्स को रियलिटी में कन्वर्ट करने के लिए उनको बहुत मेहनत करनी पड़ेगी। लेकिन मेहनत करने के साथ साथ उनको फ्यूचर के बारे में सोचना पड़ेगा कि फ्यूचर में क्या होगा, कैसे हमको डिसीजन लेना है, कैसे हमको काम करना है, किस तरीके से हमारे एक्शंस होंगे। समझ में आ रहा है? तो dreams can be turn into reality only if managers can think in advance what to do and how to do it. जैसे आप पहले से एडवांस में प्लान करके बैठे हुए क्लास 12th में 90% कैसे लेकर आने हैं, you know what to do, you have to score 90% and you know how you can do it by studying from best teachers, ठीक है, बेस्ट नोट्स से हम रिवाइज करेंगे, फिर हम टेस्ट सीरीज देंगे। You know everything, you know what to do and you know how to do. तो मतलब आपका प्लान रेडी है। क्लियर हो रहा है? बिल्कुल सही। तो ये सब प्लान के बारे में बात होगी। सर एक्चुअल में अगर एग्जाम में पूछा जाए what is planning, तो उसका क्या आंसर देंगे, अब उस मुद्दे पे बात करते हैं, ठीक है। तो कॉन्सेप्ट ऑफ Planning क्या है, चलो इसके बारे में भी एक बार छोटी सी बात कर लेते हैं। तो सिंपल सी वन लाइनर डेफिनेशन है, और वो डेफिनेशन क्या है, planning means what to do and how to do. बस इतनी सी डेफिनेशन है। क्या करना है, कैसे करना है, इस चीज को हम क्या बुलाते हैं, Planning बुलाते हैं। देखो आज आप यहाँ हो, क्लास 12th की स्टार्टिंग में हो, आपको करियर में सक्सेसफुल होना है, आपको क्लास 12th में सक्सेसफुल होना है, आपको एक अच्छे कॉलेज में एडमिशन लेना है। तो मतलब यहां पर आप हो, यहां पर आपका टारगेट है, तो यहां से यहां कैसे पहुंचोगे, प्लान के थ्रू पहुंचोगे, वो एक्शंस करोगे। तो Planning आपकी जो दूरी है ना, इसको कम करने की कोशिश करता है, आपको डायरेक्टली वहां का रूट बताता है, शॉर्टकट बताता है कैसे आप वहां तक पहुंच सकते हो। गलतियां करोगे, लॉन्ग रूट पकड़ोगे, दिक्कत होगी, लेकिन प्लान बनाओगे तो प्लान हम एडवांस में बनाते हैं, बाद में उस पर एक्शन लेते हैं, तो हमारा जो रूट है वो शॉर्ट हो जाता है, हमारी जो दूरी है वो कम हो जाती है। सिंपल वर्ड्स में बोलूं, planning is just like Google map, location डालो सीधा आपको रास्ता मिल जाता है। समझ में आया चीज? तो Planning की डेफिनेशन ये है। तो क्या है वो planning? Planning is deciding in advance what to do and how to do, that's it. Planning क्या करता है, जो गैप है, I repeat, जो गैप है, कहां पर आप हो, कहां आप पहुंचना चाहते हो, उस गैप को ब्रिज, पुल बनाने की कोशिश करता है, जिससे आप वहां से चढ़ के वहां पर चले जाओ। गूगल मैप की तरह आपको रास्ता दिखाता है कि ये स्टेप्स आपको करने हैं और आपका जो गोल है वो अचीव हो जाएगा। क्लियर हो गया? ओके। देखो बच्चों, हमने पहली डेफिनेशन पढ़ी थी, पहले दिन ही पहली डेफिनेशन पढ़ी थी, Management is a process of getting things done with the aim of achieving goals effectively and efficiently. और उसमें मैंने आपको बताया था प्रोसेस का मतलब क्या होता है, functions of management, planning, organising, staffing, directing, controlling. तो Planning हमेशा सबसे पहले आता है, सबसे बेसिक फंक्शन है, सबसे प्राइमरी फंक्शन है, क्योंकि जब तक आप प्लान नहीं करोगे आप किसी चीज को ऑर्गेनाइज नहीं कर पाओगे, आप लोगों को नहीं ला पाओगे, बताओगे नहीं कि करना क्या है, फिर कंट्रोल क्या घंटा करोगे। समझ में आ रही है चीज? तो planning is the basic managerial function. कोई भी काम करने से पहले, कोई भी काम करने से पहले आपको बताना पड़ेगा वर्कर्स को क्या काम करना है और उस पर कैसे काम करना है। तो मतलब ये कह सकते हैं Planning किस पर बेस्ड है, क्रिएटिविटी पर बेस्ड है, क्योंकि जो मैनेजर्स होते हैं, जो आप लोग भी होते हो, आप क्रिएटिव आइडियाज बनाते हो। आपकी इस साल फेयरवेल है, है ना, तो फेयरवेल के बाद आफ्टर पार्टी तो आपकी पक्का होने वाली है, बिल्कुल होने वाली है। तो उसके प्लान्स बनेंगे, अरे यहाँ करते हैं, ये चीज करेंगे, डिस्को यहाँ से लेकर आएंगे, पीने का इंतजाम होगा कि नहीं होगा, समझ में आ रहा है, डांस कौन सा होगा, तो सारी चीजें क्रिएटिविटी होगी, इनोवेशन होगा, नए नए तरीके से निकाल पाओगे, नए नए आइडियाज आएंगे, अरे लास्ट ईयर मैंने ये देखा था, वो देखा था। तो क्रिएटिविटी और इनोवेशन दोनों को जोड़ दो तो बन जाता है हमारा Planning. क्लियर हो रहा है? बिल्कुल सही। तो बस इन्होंने बस ये बात बोली है कि जब तक आपके ऑब्जेक्टिव सेट नहीं होंगे, जब तक आपके टारगेट सेट नहीं होंगे, आपको पता नहीं होगा आपको जाना कहाँ है, तो आप गोल काम अचीव कैसे कर पाओगे। अगर एक बात बताओ, आपको घर से बाहर निकलना है, आपको किसी लोकेशन पर जाना है, जब तक आपको लोकेशन का पता नहीं होगा तब तक आप चलना कैसे चालू करोगे। तो you must know the target, you must know the location where you want to go, तभी आप आगे बढ़ पाओगे। तो आपको पता होना चाहिए आपको क्या अचीव करना है और कैसे अचीव करना है। क्लियर हो गया? और इसके अंदर हमको एक्शंस लेने पड़ते हैं, डिसीजन लेने पड़ते हैं कि कौन सा रास्ता हम चुनने वाले, कौन सा स्टेप हम चुनने वाले, क्या हम पहले करेंगे, क्या हम बाद में करेंगे। तो Planning के अंदर ये सारी चीजें होती है। इतना डिटेल में पढ़ने की जरूरत नहीं है, जो चीजें अंडरलाइन है उसको 4 बार पढ़ लेना, आपका काम हो जाएगा। मतलब ये planning is deciding advance what to do and how to do. Planning जहां हम आज हैं, जहां हम पहुंचना चाहते हैं, इसके बीच में वो क्या बना देता है, एक ब्रिज बना देता है, वहां पर पहुंच जाते हैं। Planning क्रिएटिविटी और इनोवेशन पर बेस्ड है। क्लियर हो गया? ओके। इसके बाद इन्होंने एक और डेफिनेशन दे रखी है Planning की। तो Planning की डेफिनेशन क्या दे रखी है? Planning involve setting objectives. Objectives मतलब हमारे टारगेट, हमारे गोल्स जो हम अचीव करना चाहते हैं और उसको अचीव करने के लिए कौन कौन से एक्शंस लेने होंगे, वो बस इतनी चीज। Planning के अंदर क्या होता है, हम ऑब्जेक्टिव्स को सेट करते हैं और ऑब्जेक्टिव के साथ साथ वो हम तरीके ढूंढते हैं कि उन कौन से तरीकों से वो हम काम अचीव कर सकते हैं। जैसे आपको क्लास 12 में 90% लेकर आने, तो वो 90% लाने के लिए आपको क्या क्या करना पड़ेगा।
वो आप पता लगा रहे हो। हमको पढ़ना पड़ेगा, हमको टेस्ट देने पड़ेंगे, हमको प्रैक्टिस करनी पड़ेगी, हमारी राइटिंग स्पीड तेज होनी चाहिए, हमारी ग्रामेटिकल मिस्टेक नहीं होनी चाहिए। समझ में आ रही है चीज? तो आप ऑब्जेक्टिव सेट करो, टारगेट सेट कर रहे हो, फिर कोर्सेज ऑफ एक्शन, तरीके ढूंढ रहे हो, मेथड ढूंढ रहे हो कैसे उन चीजों को अचीव किया जा सकता है। ऑब्जेक्टिव आपको डायरेक्शन देते हैं कि किस डायरेक्शन में आपको काम करना है। 12th में 90% लेकर आना है तो आपका ध्यान पढ़ाई की तरफ ज्यादा होगा, मौज मस्ती और आवारागर्दी की तरफ कम होगा। लाइफ में सक्सेसफुल होना है तो आपका फोकस काम पर होगा, ना कि इधर उधर ताका झांकी पर होगा। समझ में आ रही है? तो ऑब्जेक्टिव आपको टारगेट देते हैं कि किस डायरेक्शन में आपको काम करना है। तो मतलब एक चीज और है, डेफिनेशन आ गई। मतलब Planning में क्या है? Planning में हम ऑब्जेक्टिव्स को सेट करते हैं, हम टारगेट को सेट करते हैं और फिर एक एक्शन प्लान बनाते हैं कि ये स्टेप्स हम करने वाले हैं और जिससे हम अपने गोल्स को अचीव कर लेंगे। मतलब ये दो चीजें बताते हैं। क्या चीज बताते हैं? क्या करना है, मतलब अपना एंड गेम बताते हैं क्या करना है, और ये भी बताते हैं कि कैसे उस चीज को अचीव किया जाएगा। क्लियर हो रही है ये चीज? जो चीजें अंडरलाइन है बस आपको वही मेजरली बार बार पढ़नी है और बात खत्म। इन शॉर्ट जो एक फाइनल डेफिनेशन बनकर आ रही है वो क्या है? Planning can be defined as the process of setting objectives for a time period. अभी जैसे आपका क्लास 12 तक का गोल है तो आपके लिए एक साल का गोल है, फिर आपका गोल होगा आपका एंट्रेंस टेस्ट का, फिर आपका गोल होगा 3 साल कॉलेज में क्या करना है, फिर आपका होगा करियर का। तो मतलब हम जो भी गोल बनाते हैं टाइम पीरियड के लिए गोल बनाते हैं, फिर देखते हैं कि कैसे कैसे उस चीज को अचीव किया जा सकता है। ऐसे भी कर सकते हैं, वैसे भी कर सकते हैं, इस तरीके से भी कर सकते हैं। फिर जो बेस्ट मेथड होगा उसको हम चुनेंगे और फिर काम करना चालू कर देंगे। तो this is how planning works. Clear हो गया आपको? तो सिंपल वर्ड्स में Planning का मतलब है क्या करना है, कैसे करना है। वो करने के लिए हमको कौन से स्टेप्स लेने होंगे, बेस्ट स्टेप्स को चुनिए और काम करना चालू कर दिया, आपकी गोल अचीव हो जाएगी। तो बच्चों ये था हमारा छोटा सा बेसिक कॉन्सेप्ट ऑफ Planning जो कि हमने आज कर लिया और उस पर हम लगा देते हैं टिक। नेक्स्ट क्लास के अंदर हम देखेंगे Planning Process को, करेंगे चैप्टर को कंटिन्यू। तो I hope आपको मजा आया होगा पहली क्लास के अंदर, मुझे तो बहुत मजा आया और ये चैप्टर बहुत ही ज्यादा इंटरेस्टिंग है और नेक्स्ट क्लास तो बहुत ही ज्यादा इंटरेस्टिंग होने वाली है, तो उसको मिस मत करना। तो आपसे मुलाकात करते हैं अगली क्लास के अंदर। टिल then अपना बहुत बहुत ख्याल रखना और पढ़ते रहना। जय हिंद, जय भारत, बाय बाय।